हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel certain study material में। और आज हम बात करेंगे 18 जुलाई के इंपॉर्टेंट current affairs के बारे में। तो बढ़ते हैं आज के बिग अपडेट के साथ आज के क्वेश्चनों पर। तो देखिए, आज के जितने भी क्वेश्चन होंगे वो सभी एयरफोर्स और देखिए एयरफोर्स और डिफेंस एग्जाम के लिए आपका इम्पॉर्टेंट होंगे क्वेश्चन, ठीक है। तो हाँ, एक क्वेश्चन आप लोगों से लास्ट में हम पूछेंगे जिसका आप लोग रिप्लाई कमेंट बॉक्स में देंगे, ठीक है। तो बढ़ते हैं आज के क्वेश्चनों पर। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, विकास इंजन किस संगठन से संबंधित है? यानी जो विकास इंजन है वो किस ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड है? तो ऑप्शन ए इसरो। तो option A is the right option. बात कर लेते हैं इसरो के बारे में। तो इसका पूरा नाम क्या होता है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो देखिए, अब अगर बात कर लें इसकी एस्टेब्लिशमेंट की, यानी स्थापना की, तो स्थापना कब हुई इसकी? तो सन उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी स्थापना हुई। अगर हेडक्वार्टर की बात कर लें तो कहाँ है? बेंगलुरु में। अगर इसके अध्यक्ष यानी स्पीकर की बात कर लें तो के सिवन है, ठीक है। के सिवन, ये इन्हें क्या बोलते हैं? रॉकेट मैन ऑफ इंडिया भी बोला जाता है। और ये जो है क्वेश्चन, ये आपका ग्रुप डी में, ग्रुप डी में क्वेश्चन आ चुका है कि रॉकेट मैन ऑफ इंडिया किसे कहते हैं? तो मिसा rocket man of India K Sivan को कहते हैं, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। जितना भी बनेगा इससे याद रखेंगे आप लोग। मंडुआडीह रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या हो गया है? तो option C Banaras railway station. तो जो अब मंडुआडीह रेलवे स्टेशन है उसे बनारस रेलवे स्टेशन के नाम से जाना जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता प्राप्त करने वाली जो विजेता हैं, यानी जो इनको राष्ट्रीय पुरस्कार जिन्हें मिल चुका है, किस अभिनेत्री का निधन हो गया है? तो ऑप्शन ए सुरेखा सीकरी, ठीक है। तो ऑप्शन हमारा सुरेखा सीकरी सही हो जाएगा। इस क्वेश्चन से सुरेखा सीकरी को याद रखेंगे, जिन्हें राष्ट्रीय पुरस्कार भी मिल चुका है, विजेता बन चुकी हैं। Next question and question number four, हाल ही में विश्व इमोजी दिवस कब मनाया गया है? तो ऑप्शन डी 17 जुलाई को। तो option D is the right option. हाँ, आप देखिए ऊपर हमने आप लोगों से कहा था कि कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करेंगे, ठीक है। तो मेरा क्वेश्चन यही था कि जितने भी कोई भी है, ठीक है, तो वो इमोजी यूज करता है चैट में, किसी भी प्रोफेशनल ऐप में, ठीक है। तो जब चैटिंग का यूज करते हैं आप लोग हमेशा जो ऑलवेज आप लोग क्या करते हैं, कोई भी इमोजी बनाते हैं, इमोजी टाइप का बनाते हैं, ठीक है। तो आप लोग हमको सिर्फ ये बताएंगे कि किस टाइप का, कि कौन सा इमोजी आप लोग को पसंद है सबसे ज़्यादा, ठीक है, लाइक है, तो ये बस बताना है, ठीक है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इससे याद रखेंगे 17 जुलाई को विश्व इमोजी दिवस मनाया जाता है। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, अखिल भारतीय शतरंज महासंघ यानी ए I S C F.
के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो कौन बने हैं हमारे? डॉक्टर संजय कपूर। तो option B is the right option, ठीक है। तो इन्हें अभी अपॉइंटमेंट किया गया है, नियुक्त कर दिया गया है, ठीक है। तो इन्हें याद रखेंगे इस क्वेश्चन से। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यूके ने 50 वर्षों में पहली बार किस देश को सेब का निर्यात किया है? यानी किस देश, यानी कौन सा देश है जिन्हें, जिसको 50 वर्षों में पहली बार, यानी एक बार भी कह सकते हैं, अभी तक उसने कोई भी निर्यात नहीं किया था, अब कर दिया है। तो किस देश को किया है? तो भारत को, ठीक है, अपने देश में ही किया है। यूके यानी यूनाइटेड किंगडम, ठीक है, क्या? यूनाइटेड किंगडम, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम जो है उसी ने किया है, तो इससे याद रखेंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये, ठीक है। Next question, question number seven, आज का लास्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र यानी नेशनल डॉल्फिन रिसर्च सेंटर को कहाँ बनाने की घोषणा की जा रही है? तो इसका निर्माण कहाँ होगा? तो पटना में। तो option D is the right option, ठीक है, पटना में ये एनडीआरसी होगा। तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.